SBI बैंक के नया ATM कार्ड का पिन बनाने के लिए सबसे पहले दोस्तों आपको SBI बैंक की ATM मशीन में आपको अपने ATM कार्ड को लगा देना है। जैसे दोस्तों आप ATM मशीन में अपने ATM कार्ड को लगा देंगे तो ATM की स्क्रीन पर आपके सामने इस तरह की एक स्क्रीन शो हो जाएगी। अब आपको अपने नए ATM कार्ड के पिन को बनाने के लिए ट्रांसफ़र के नीचे ही देखिएगा आपको पिन जनरेशन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आपको पिन जनरेशन के ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। जैसे दोस्तों आप पिन जनरेशन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा आपके सामने प्लीज एंटर your 11 digit account number, यानी आपको अपने बैंक अकाउंट नंबर को टाइप करना है। तो मैं जल्दी से अपने बैंक अकाउंट नंबर को टाइप करता हूं और इसके बाद मैं कंफर्म के बटन के ऊपर क्लिक कर देता हूं। जैसे दोस्तों आप कंफर्म के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो अब आपको अपने बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को टाइप करना है। तो मैं जल्दी से अपने बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर को टाइप कर देता हूं और इसके बाद में कंफर्म के बटन के ऊपर क्लिक करता हूं। जैसे दोस्तों आप कंफर्म के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो अब आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ग्रीन पिन सेंड किया जाएगा। तो आपको कंफर्म के बटन के ऊपर फिर से क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप कंफर्म के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आपको इस तरह से एक मैसेज प्राप्त होगा। इस एसएमएस में आपको एक वन टाइम पिन दिखाई देगा। जैसे देखिएगा सिक्स टू फाइव हमारा पिन है वो इसमें दिखाई दे रहा है। तो आपको इस प्राप्त वन टाइम पिन की मदद से एक अब नया पिन बनाना है। तो आपको करना क्या है, एसएमएस प्राप्त होने के बाद आपको ATM मशीन में एक बार फिर से अपने ATM कार्ड को लगा देना है। मैंने देखिएगा अपने ATM कार्ड को ATM मशीन में लगा दिया है। अब देखिएगा आपके सामने एक नई स्क्रीन आ जाएगी। आपको यहाँ पर अब banking के बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो मैं banking को सेलेक्ट कर लेता हूँ। banking को सेलेक्ट करने के बाद आपको हिंदी या इंग्लिश में से किसी भी एक भाषा को सेलेक्ट करना है। भाषा को जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा आपको 10 से लेकर 99 तक के कोई भी दो अंकों को टाइप करना है और इसके बाद आपको यस के बटन के ऊपर क्लिक करना है। तो मैं अपनी मर्जी से कोई भी दो अंकों को टाइप कर देता हूं और मैं यस के बटन के ऊपर क्लिक करता हूं। जैसे आप यस के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर जो वन टाइम पिन आपको फोर डिजिट का वन टाइम पिन प्राप्त हुआ है वो पिन आपको प्लीज़ एंटर your pin में आपको टाइप करना है। तो मेरे मोबाइल नंबर पर जो मेरे को पिन प्राप्त हुआ है उसे मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। जैसे दोस्तों आप प्राप्त वन टाइम पिन को टाइप करेंगे तो ATM स्क्रीन पर आपके सामने इस तरह की एक फिर से स्क्रीन आ जाएगी। अब आपको पिन चेंज के ऊपर क्लिक करना है। तो मैं जल्दी से पिन चेंज को यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ।
जैसे दोस्तों आप पिन चेंज के ऊपर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर देखिए please enter your new pin. अब आप अपनी मर्जी से कोई भी चार अंकों के नया पिन बना सकते हैं। तो मैं अपनी मर्जी से कोई भी चार अंकों के यहाँ पे पिन को मैं टाइप कर देता हूँ। अब देखिएगा जैसे आप फोर डिजिट पिन को टाइप करेंगे तो please re enter your new pin, आपको एक बार उसी पिन को फिर से टाइप करना है। जैसे दोस्तों आप फिर से उसी पिन को टाइप करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा atm स्क्रीन पर आपके सामने your pin has been change successfully का मैसेज आ जाएगा और आपका atm कार्ड का सक्सेसफुली पिन बन जाएगा। तो इस तरह से आप भी SBI बैंक के नए atm कार्ड के पिन आप बना सकते हैं।